Hello everyone, SSC MTS 2022 का जो एग्ज़ाम अभी 2023 में होने वाला है थोड़े दिन में, उसमें safe score क्या रहेगा, यानी सेफ अटेम्प्ट्स की मैं बात करूंगा, कितना अटेम्प्ट आपको मिनिमम लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं होने जा रहा है। स्पेशली देखो जो नए बच्चे होते हैं उनको आइडिया नहीं होता कि कितना मिनिमम हमको अटेम्प्ट लेना चाहिए, ठीक है, और उस तरह से वो लोग गलती करके आते हैं, या तो बहुत कम ले लेंगे या बहुत ज़्यादा तुक्के मार के चले आएंगे। तो दोनों ही चीज़ में आप ना फंसो, इसके लिए मैं आपको गाइड करूंगा कि मिनिमम आपको इतने तो हर अपने कैटेगरी के हिसाब से अटेम्प्ट लेना ही चाहिए, ठीक है। बट किसी भी चीज़ पे आंख बंद करके भरोसा नहीं करना, अपना खुद का जजमेंट भी यूज़ करना एग्जाम में, ठीक है। सबके रिगार्डिंग मैं आपको बता दूंगा। प्रीवियस ईयर का ट्रेंड का इस्तेमाल हम लोग कर रहे होंगे इस वीडियो को बनाने के लिए। अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो मेरे बारे में वीडियो को पॉज करके यहाँ से पढ़ सकते हो, बेसिक जानकारियाँ लिखी हुई हैं, ठीक है। पहले बात करते हैं हम पेपर वन। पेपर वन यानी कि क्या आपका रीजनिंग और मैथ्स वाला पेपर हो गया, जिसका कि मार्क्स नहीं जुटेगा, केवल आपको क्वालिफाई करना है। क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे आपके सामने लिखे हुए हैं। यूआर का तीस परसेंट है, यानी कि टोटल आपका चालीस क्वेश्चन है रीजनिंग और मैथ्स को मिला के। चालीस में से तीस परसेंट यानी कि आपको बारह क्वेश्चन सही करना है, ठीक है। बारह क्वेश्चन आप कैसे भी सही करो, पूरा का पूरा बारह क्वेश्चन आप रीजनिंग में सही कर लो, पूरा मैथ्स में कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों मिला के काउंट होने वाला है, ठीक है। ओबीसी ईडब्ल्यूएस का पच्चीस है, हर दूसरी कैटेगरी का यानी एससी एसटी वगैरह का बीस परसेंट है, ठीक है। तो मैथ रीजनिंग मिला के आप अटेम्प्ट तो पूरा लोगे। इसका रीज़न ये है कि आपका निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, जब निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप कोशिश करें कि पूरा ही अटेम्प्ट ले लें। आप पहले गुड अटेम्प्ट अपना इंश्योर कर लेंगे क्वालिफाइंग मार्क्स लाने के लिए, जैसे बारह क्वेश्चन आपको सही करना है तो आप चौदह सोलह जब अच्छा सही कर लिए तो बाकी फिर किसी क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं है। जैसे मान लीजिए लास्ट में आपका समय खत्म हो रहा है और आप देख रहे हैं कि पांच क्वेश्चन बिना अटेम्प्ट किए बच गए, तो पांच क्वेश्चन में कुछ भी तुक्का मार दीजिए, क्योंकि ऐसे भी गलत भी होगा तो निगेटिव में तो नहीं जुड़ेगा, कोई आपको दिक्कत उससे नहीं करने वाला, ठीक है। आश्वस्त रहिए, तो कोई आपको परेशानी नहीं होगी। लेकिन एक गलती मत कीजिएगा, अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा मैथ रीजनिंग वाले पेपर को। क्वालिफाइंग है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप इसको रिवाइज करके नहीं जाएंगे। इस बार देखिए जो कंप्यूटर का पेपर आया था SSC CGL tier two में, उसमें भी लोगों ने यही गलतियाँ की थी, कंप्यूटर को बहुत अंडर एस्टिमेट करके गए और बहुत लोग को देखिए वो अच्छा से रुला दिया है। तो ये गलती आप नहीं करेंगे। फिर कट ऑफ डिसाइडिंग पेपर्स यानी पेपर टू में आ जाते हैं, जिसमें आपका जीके और इंग्लिश है, ठीक है। इसमें देखिए यही आपका फाइनल कट ऑफ होगा। इसमें जो आप नंबर लाइएगा, जो पचास क्वेश्चन का आपका इंग्लिश और रीजनिंग, इंग्लिश और जीके है, माफ़ कीजिए, उसी में आपका फाइनल मेरिट बनेगा, उसी से उसी से आपका जॉब डिसाइड होगा, आपको कौन सा पोस्ट मिला, कौन सा स्टेट मिला। तो इसीलिए हर कोई अपना मैक्सिमम इसमें एफर्ट लगाएगा, ये कट ऑफ को बढ़ाएगा। वैकेंसीज थोड़ी सी ज़्यादा है तो ये कट ऑफ गिराएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं गिराएंगे। प्रीवियस ईयर से देखेंगे तो कट ऑफ आपका लगभग उसी के आसपास, उसी परसेंटेज के आसपास गिरेगा, ठीक है। जो रिकमेंडेड अटेम्प्ट है, मैं मार्क्स यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, पचास क्वेश्चन का आपका जीके और इंग्लिश है, जिसमें आपको अगर आप you are O B C या ई डब्ल्यू से हैं तो आपको 40 का अटेम्प्ट लेना चाहिए। प्लस माइनस फोर लिखने का मतलब यही है कि अगर पेपर बहुत आसान आ रहा है तो आपको चार अटेम्प्ट पाँच अटेम्प्ट और बढ़ाना पड़ेगा, और अगर पेपर बहुत ईजी है तो चार पाँच कम अटेम्प्ट पे भी आपका चांस बनता है जॉब का। यहाँ जॉब की बात करें, अगर आपको बिहार झारखंड इस तरह का कोई स्टेट लेना है जहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है तो केवल इतना करने से नहीं होगा, वहाँ तो बहुत हाई जाना पड़ता है। लेकिन मैं सिर्फ एक मिनिमम जॉब के लिए आपको बता रहा हूँ। एस सी एस टी में छत्तीस प्लस माइनस चार में भी हो जाएगा आपका, ये अटेम्प्ट है, ध्यान रखिएगा, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ। लेकिन हाँ, एग्जाम में अपना जजमेंट का आप ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। पेपर अगर हार्ड लग रहा है तो इससे कम अटेम्प्ट में भी चांस बनता है, तो ज़बरदस्ती का तुक्का नहीं मारेंगे। लेकिन पेपर अगर बहुत ईजी है और फिर भी अगर मान लीजिए 40 के आसपास आप नहीं पहुंच रहे, आप बत्तीस तैंतीस पर ही रह रहे हैं, तब आपको रिस्क लेकर खेलना होगा। अगर रिस्क लेकर नहीं खेलोगे तो पेपर से आउट हो जाओगे, गेम से आउट हो जाओगे। बाकी पेपर के हिसाब से आपको जजमेंट लेना है, ठीक है, तो इसका आप ध्यान रखोगे। और देख लीजिए कि जीके और इंग्लिश वाले सेक्शन में आपको मार्क्स बहुत ज़्यादा स्कोर करना है। अगर आपको जीके में अच्छा स्कोर करना है तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, ठीक है। तो उसके लिए हमारा आप जीके फोर्टी का कोर्स ले सकते हो, सुपर जीके सुपर फोर्टी का कोर्स। इसमें क्या है, चालीस घंटे और नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपका जीके का कंप्लीट तैयारी करवाया हुआ है, एग्जाम ओरिएंटेड मैनर में, कोई भी टाइम पास हम लोग नहीं करवाए हैं, ठीक है। इसका जो प्राइस है वो दस अप्रैल के रात बारह बजे से बढ़ने वाला है, तो चाहो तो उससे पहले ले लीजिएगा, अदरवाइज कोई मैंडेटरी नहीं है। एक जीके का हमारा Super short notes का PDF आता है, वो भी आपको ऐप में मिलेगा। उसमें अस्सी पेज के अंदर हम लोगों ने पूरा जीके को समराइज किया, उसका समरी डाला, लेकिन वो इंग्लिश मीडियम में है, तो वहाँ पे देख सकते हो। कूपन कोड ऑफिसर लगाइएगा तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा इस कोर्स में। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है SSC सीजीएल का, वो टेस्ट सीरीज फॉर्म में हम लोग डलवा रहे हैं, तो उसका भी इस्तेमाल करना चाहते हो तो हमारे exam cluster ऐप यूज़ कर लेना। डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट दोनों में लिंक है। I hope आपको वीडियो से कुछ वैल्यू मिला होगा। वैल्यू मिला तो लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।